West Bengal joint entrance examination WBJEE 2021 क्या होगा कि नहीं होगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन। बहुत दिन से ये क्वेरी आ रहा है, इसके ऊपर बहुत बार पूछा गया कि भैया उसके बारे में बताइए, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। और सबसे बड़ा बात कि इसके बारे में कोई डिस्कस नहीं कर रहा है कहीं पे भी, कहीं पे भी इसके रिगार्डिंग किसी का स्टेटमेंट भी नहीं है। तो इसके रिगार्डिंग आज का वीडियो है, वीडियो को अच्छा से देखो, आपका सारा डाउट्स क्लियर हो जाएगा, आपको क्या करना है वो भी पता चलेगा। और ऐसा वीडियो आपको पसंद आता है मेरा बनाया हुआ वीडियोस तो जरूर शेयर करो यार, अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है, और लाइक करो और सब्सक्राइब करना चैनल को ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए। तो चलो शुरू करते हैं। So hi guys, this side Roshan Educative Vk आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं WBJEE 2021 postponement या पोस्टपोनमेंट कैंसल्ड जो ये बोलो उसके बारे में। तो उसके बारे में बात करने से पहले मैं बता दूं एक बात कि वेस्ट बंगाल के बारे में कि यहाँ पे क्या क्या हो चुका है। यहाँ पे अभी केसेस बहुत सारे आ रहे हैं, बट फिर भी मतलब बाकी सारे स्टेट्स के मुकाबले यहाँ का जो एजुकेशन का डिसीजन है उतना कोई अच्छा से नहीं दिखाया जा रहा, ना पता चल रहा है। बाकी सारे स्टेट्स का क्लियर है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। बहुत सारे ने एंट्रेंस एग्जामिनेशन कैंसिल कर दिया, किसी ने होम घर से करने का कर दिया, बहुत सारे चेंजेस किया है, बट वेस्ट बंगाल का अभी कुछ क्लियर नहीं है। वेस्ट बंगाल ने क्या बताया है, बस एक ही बात अभी पता चला है जो अच्छा से क्लियर है कि वेस्ट बंगाल आपका हायर सेकेंडरी वाला जो एग्जामिनेशन होता है, जो कि ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन होता है, जो वेस्ट बंगाल बोर्ड कंडक्ट कराता है, वो इस बार थोड़ा पोस्टपोन्ड किया गया है। जो West Bengal council of higher secondary education जिस जो एग्जाम कंडक्ट कराने वाला था क्लास ट्वेल्व के लिए, वो होने वाला था जून में, अब उसे पोस्टपोन्ड किया गया है। आपको नोटिस बगल में दिख रहा होगा, ऑफिशियल नोटिस है। और पोस्टपोन्ड कब तक के लिए किया गया है ये कुछ नहीं बताया गया है, ऐसे भी कोई बताता नहीं अभी, क्योंकि सिचुएशन अभी अप डाउन अप डाउन की तरह चल रहा है। अब यहाँ बात करते कि वेबजी के बारे में, WBJEE के बारे में कि क्या होगा इसके रिगार्डिंग। तो यार एक बात समझो कि जब आपका एचएस का एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हुआ है अगले साल, पिछले साल कुछ इसी तरह का सिनेरियो था। क्या था उस समय, रिजल्ट का बात था, उस समय एग्ज़ाम तो हो चुका था, 2020 की बात कर रहा हूँ मैं, उस समय एग्ज़ाम्स करवा ली गई थी, बट रिजल्ट के लिए बहुत प्रॉब्लम्स था। ऐसे ही मैंने वीडियो बना के सबको क्लियर बताया कि भैया रिजल्ट कब आएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, बहुत सारा कन्फ्यूजन था, क्योंकि रिजल्ट में बहुत अच्छा खासा डिले हो चुका था यार कोविड के चक्कर में। इस साल हम लोग तो चलो रिजल्ट नहीं है, लेकिन इस बार एग्ज़ाम देने के लिए लटक चुके हैं, इधर जाए कि उधर जाए, क्या करें पता नहीं, ठीक है, प्रॉब्लम यहाँ पे। अब यहाँ पे बात कर ले थोड़ा सा जेईई मेंस के बारे में। तो जेईई मेंस का आपको पता ही होगा यार, अप्रैल और मई का जो सेशन है वो पोस्टपोन्ड हो चुका है, वो नहीं रहा पहले ऐसा, उसने पोस्टपोन्ड कर दिया है, क्योंकि अभी का कोविड का केसेस देखते हुए, क्योंकि अप्रैल में ही एक पीक आया जो अभी आगे चल रहा ही रहा है। अब यहाँ बात करते सबसे बड़ा बात WBJEE होगा कि नहीं होगा ये डिपेंड करता है कोविड केसेस क्या कम होगा कि नहीं होगा। सबसे बड़ा बात यहाँ पे बात एक आता है कि अगर हम वेस्ट बंगाल का भी फिगर देखें, क्या देखें, फिगर देखें कोविड केसेस का, तो फिफ्टींथ मई के बाद जो आपका मिड था मई का, उसके बाद से थोड़ा सा डिक्लिनेशन आया है according to the means official जो डेटा है उसके हिसाब से थोड़ा सा डिक्लिनेशन आया है। और सबको यही बोल रहे हैं जितना भी एक्सपर्ट्स है कि जुलाई तक इसका जो पीक है वो कम हो जाएगा। और हम लोग का वेब जी डब्ल्यू बी जे ई जो है वो भी जुलाई में ही है, जो कि इलेवेंथ ऑफ जुलाई है, आपको पता होगा। तो यहाँ सबसे बड़ा पॉइंट आता है कि भैया WBJEE postponed होगा कि नहीं होगा। एक्चुअल में ऑफिशियली देखा जाए तो अभी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, बट अगर एच एस को देखकर बोला जाए तो हम बोल सकते हैं कि वेस्ट बंगाल स्टेट जो है अभी बस जून तक के बारे में सोचकर रखिए, वो चाह रही है कि जून तक देखा जाए, जून मिड तक। अगर जून मिड तक आपका केसेस कम नहीं होता या कम होता नहीं दिखता है तो आपको WBJEE postpone किया जाएगा। अगर नहीं होता है, अगर कम होता है तो इसे जुलाई में ही करवा लिया जाएगा। और एक बात बता दूं, West Bengal joint entrance examination board जो आपका WBJEEB है वो कोई नोटिस क्यों नहीं जारी किया अभी तक, क्यों कुछ नहीं बता पा रहा? क्योंकि यार सिर्फ आप अगर देखो तो दो ही एग्जाम जुलाई में होने वाले हैं, जो कि आपका WBJEE और जेनपस है जो एग्जाम कंडक्ट होने वाले। बाकी सारे जैसे पमडेट, जीलेट, जेईसी, एनएम, जीएनएम और जितने भी ये सारे अगस्त में होने वाले हैं। तो पहले से इन्होंने बहुत अच्छा खासा गैप रखा है, तो इनके ये सारे एग्जाम्स का टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। मेनली दो एग्जाम का टेंशन है, WBJEE and जेनपस जो जुलाई में होने वाला है। अब ये जुलाई में होगा कि नहीं होगा तो ये डिपेंड करता है कि आपको जून मिड तक आपका केसेस क्या रहता है। अभी के सिनेरियो को देखते हुए मैं आपको एक ही एडवाइस दूंगा कि अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो WBJEE के लिए तो सिंसियरली प्रिपेयर करते ही रहो, पोस्टपोन्ड हो या ना हो उससे आपको मतलब नहीं है। क्योंकि अगर आपने सोच लिया कि यार पोस्टपोन्ड होने वाला, चिल्ल मारते हैं, चलो आराम से टाइम है अपने पास, तो आपका जो पाथ है, आप जिस करिकुलम में चल रहे थे वो डगमगा जाएगा, आपका प्रिपरेशन वीक हो जाएगा, जो कि यार सही बात नहीं है। तो अपने को प्रिपरेशन वीक नहीं करना है, अपने को यही मानना है यार अभी जुलाई में ही एग्जाम होने वाला है, जुलाई में होगा ही होगा। क्योंकि एक बात बताओ यार, जब अगर केसेस कम आ जाएंगे, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं केसेस अगर कम हुए फाइव केस टू सिक्स के पर डे आने लग गए, तब एग्जाम कंडक्ट हो सकता है। जैसे कि आपका WBJEE वगैरह का एग्जाम पहले भी हो रहा था, बहुत सारे एग्जाम्स पहले भी कराए गए थे, सारा गाइडलाइंस को फॉलो करके, सोशल डिस्टेंसिंग देख करके सब कुछ जैसे हो रहा था, इस बार भी ऐसा हो सकता है WBJEE में। तो इसीलिए अगर केसेस कम हुआ तो वेस्ट बंगाल कराने में पीछे नहीं हटेगी, करा लेगी, है ना। यहाँ पे एक और मैं बात बता दूं, ये तो चलो कोविड की बात हो गई, यहाँ पे एक है ब्लैक फंगस। अभी ब्लैक फंगस और बहुत सारे फंगस का भी केसेस आ रहा है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट कंसर्न है कि इसे क्या गवर्नमेंट नोटिस करती है कि नहीं। ऐसे तो नोटिस करना चाहिए, बट इसके बारे में कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट्स आ नहीं रहा है इसके रिगार्डिंग, क्योंकि यार वेस्ट बंगाल में बहुत कुछ चल रहा है अभी, आपका बहुत सारा मतलब नेचुरल कैलामिटी भी आ रहा है, उसके बाद कोविड चल ही रहा है, फिर अलग अलग टाइप्स के फंगस भी दिखाई दे रहे हैं, मतलब क्या बोले 360 डिग्री में अत्याचार हो रहा है। तो इसमें कुछ बोला नहीं जा सकता कि क्या होगा क्या नहीं, बट अभी जून तक का वेट करो, जून तक में आपका ये डिसीजन क्लियर हो जाएगा और आपको अपडेट इसी चैनल में सबसे पहले मिलेगा। तो अभी के लिए मेरा बात याद रखो, आपको बस जुलाई देख के चलना है और पोस्टपोनमेंट का ख्याल अभी मत रखो, आपको बस समझो जुलाई में है और अपना प्रिपरेशन अच्छा से करते ही रहो। अगर एचएस की बात देखा जाए तो चांसेस है कि पोस्टपोन्ड हो जाए, बट इसको लेके अभी मत चलना, मेरा एडवाइस यही रहेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, आई होप आपका डाउट क्लियर होगा और कुछ भी डाउट्स रहता है तो कमेंट करना। चलो बाय।